नमस्ते, yoglaxmi ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिना मैदा के बहुत ही चटपटी और कुरकुरी कच्चे केले की कचौरी बनाना बताऊंगी। यह कचौरी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। आप भी इस कचौरी को एक बार खाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। तो चलिए कुरकुरी और चटपटी कच्चे केले की कचौरी बनाना शुरू करते हैं। कच्चे केले की कचौरी बनाने के लिए सबसे पहले कच्चे केले उबालें। मैंने पाँच कच्चे केले लिए हैं। अब कुकर में एक गिलास पानी डालें और कच्चे केले डाल के कुकर को गैस पे चढ़ा दें। ध्यान रहे कि पाँच सीटी के बाद गैस बंद कर दें। कुकर में पाँच सीटी लग गई है। अब गैस बंद कर दें और कुकर को ठंडा होने दें। जब कुकर ठंडा हो जाए तब इसका ढक्कन निकाल दें। ये देखिए केले अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब इन्हें प्लेट में निकाल लें और गरम-गरम में ही केले के छिलके निकाल दें, क्योंकि केले ठंडे हो जाएंगे तो मैश नहीं होंगे। छिलके निकालने के बाद इन्हें मैश कर लें। आप चाहे तो हाथों से मैश कर लें या मिक्सर जार में पीस लें। मैश करने के बाद गैस पे कढ़ाई चढ़ा के डेढ़ चम्मच तेल डालें। जब तेल गरम हो जाए तब एक चम्मच जीरा डालें। जब जीरा चटकने लगे तब आधा चम्मच अजवाइन डालें। तीन हरी मिर्ची काट के डालें और एक प्याज काट के डालें। अब इसमें थोड़े से करी पत्ते डालें। करी पत्ते डालने से कचौरी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालें। हींग डालने से स्टफिंग बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। अब प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक इसे लगातार कलछे से चलाते रहें। अगर आप इसे थोड़ी देर भी छोड़ देंगे तो प्याज जल जाएगा। ये देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब एक चम्मच धनिया पाउडर डालें, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल के अच्छे से मिलाएं। अब इसमें एक चम्मच नमक डालें, एक चौथाई चम्मच काला नमक और आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालें। काला नमक डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप यह नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालें, पर काला नमक डालने से स्टफिंग में अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहे तो इसमें नमक और मिर्ची स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब इसमें मैश किए हुए केले डाल के दो मिनट तक अच्छे से मिलाएं। हमने केले को पहले ही उबाल दिया था, इसीलिए इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए धनिया पत्ता डाल के मिलाएं।
इसके बाद कटोरी में दो चम्मच मैदा लें और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पेस्ट तैयार करें। ध्यान रहे कि पेस्ट न ज़्यादा गाढ़ा हो और न ज़्यादा पतला हो। यह देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब ब्रेड ले और बेलन से थोड़ा बेल ले। इसके बाद चाकू से इसकी बाउंड्री काट ले। अब एक गिलास से ब्रेड को गोल शेप में काट ले। आप चाहे तो इसे कटोरी से भी काट सकते हैं। इसके बाद एक और ब्रेड को थोड़ा बेल ले और चाकू से इसकी बाउंड्री कट करें। अब एक गिलास से ब्रेड को गोल शेप में काट ले। यह देखिए ऐसे। अब इन दोनों को भी थोड़ा थोड़ा बेल ले। बेलने के बाद ब्रेड के बाउंड्री पर मैदे का पेस्ट लगाएँ। अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग डालें। अब दूसरी ब्रेड पर भी मैदे का पेस्ट लगाएँ और दोनों ब्रेड को ऐसे अच्छे से चिपका दें। अब कचौरी के कॉर्नर पर ऐसे मैदे का पेस्ट लगाएँ ताकि कचौरी तलते समय खुले ना। इसी तरह से अब सारी कचौरी बना लेंगे। कचौरियाँ तलने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया था। अब चेक कर लेते हैं कि तेल गरम हुआ है कि नहीं। तेल गरम हो गया है। चलिए अब कचौरी तल लेते हैं। ध्यान रहे कि कचौरियों को मध्यम आंच पर तलें और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक उलट पलट कर तलें। ये देखिए कचौरियाँ गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इन्हें कढ़ाई में से निकाल दें। ये देखिए कचौरियों में कितना प्यारा कलर आया है। ब्रेड और केले की स्वादिष्ट कचौरी बनके तैयार है। देखिए ये कितनी कुरकुरी बनी है। चलिए अब मैं एक कचौरी को काट के बताती हूँ। देखिए इसकी स्टफिंग कितनी प्रॉपर है और यह कचौरी खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। आप भी केले और ब्रेड के स्वादिष्ट कचौरी को एक बार तो ज़रूर बनाएं।
मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।